बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आर को VS Code के अंदर कैसे चलाना है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि क्यों चलाना है। उसकी रीज़न ये है कि VS Code के अंदर आपके पास इंटेली code की एक ऑप्शन होती है कि आपका code जो है ऑटोफिल होता रहता है। बहुत सारे लोग आर को आर स्टूडियो पे चलाते हैं, are programming language को, बट I would say कि अगर आप इसको GitHub Copilot के थ्रू अपने VS Code के अंदर चलाते हैं तो आपके पास बहुत सारी सजेशंस ऑटोमेटिकली आते रहेंगी, कुछ इस तरीके से, ड्रॉ अ लाइन प्लॉट, ठीक है। तो इसने खुद ही कह दिया ये डेटा सेट लें डीएफ बना के, ठीक है। ये खुद ही बता दिया कि इस तरीके से लाइन प्लॉट बनना है। और ये देखें मैंने कुछ भी नहीं किया, मैंने टैब दबाई है एंड then boom, ये लें जी लाइन प्लॉट आपका रेडी है। GitHub Copilot R के थ्रू काम कर रही है। चलिए अब सबसे पहले देखते हैं कि हमने इसको कैसे इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे बेस के अंदर मिनी कोंडा हमने इंस्टॉल करना है और मिनी कोंडा का जो वीडियो है वो सारी आपको ऊपर कार्ड में या नीचे डिस्क्रिप्शन में नज़र आ जाएगी। यहाँ पे देखते हैं कोंडा इनवी लिस्ट के हमारे पास कौन-कौन से एनवायरनमेंट है, ठीक है। एनवायरनमेंट देखने के बाद हमने एक नया एनवायरनमेंट क्रिएट करना है जिसको मैं बोलता हूँ कोंडा क्रिएट माइनस एन, और यहाँ पे इसको हम बोल देंगे R अंडरस्कोर ई एन वी, ठीक है। इसको करने के बाद यहाँ पे हम जुपिटर इंस्टॉल कर लेंगे इसके साथ ही, ये वाली कमांड लगाने के साथ ही ये नया एनवायरनमेंट क्रिएट होगा और उसी के अंदर जुपिटर इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है जी। इसको इंस्टॉल करते हैं तो ये जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे टाइम लेगा, लेने के बाद आप नीचे जाएंगे तो आप वाई प्रेस करेंगे तो आपके पास इस तरीके से ये इंस्टॉल होने लग जाएगा। तो ये जुपिटर असल में jupyter notebook होती है जो VS Code के अंदर कुछ इस तरीके से ओपन होती है। अगर आप यहाँ पे लिखें test dot I pi V N B, ये jupyter notebook है, ठीक है। तो हम असल में कर क्या रहे हैं, हमने यहाँ पे इन्वायरमेंट के अंदर आर को लेके आना है, ठीक है। आर आएगा तो पाइथन की जगह पे यहाँ पे आर रन कर जाएगा। तो ये jupyter notebook हमारे पास इंस्टॉल हो रही है, इसको थोड़ा टाइम लगता है जैसे मैंने पहले बताया। जैसे ये हमारे पास इंस्टॉल हो जाती है हम वापस आके इसे देखते हैं कि ये किस तरीके से करना है। अब मीन वाइल आप यहाँ पे देखें, जब भी हम कोई लैंग्वेज लिखते हैं तो हमारे पास डिफरेंट किस्म की एक्सटेंशंस यूज़ होती हैं, ठीक है। आप यहाँ पे आर की एक एक्सटेंशन भी कर लें, साथ में आर लिखें तो ये आपके पास आर एक्सटेंशन आ जाएगी, ठीक है। इसको इंस्टॉल करते हैं तो ये फ़ौरन से इंस्टॉल हो जाएगी। इंस्टॉल करने के बाद अब आप क्या कर सकते हैं, जो आपकी आर की फाइल्स हैं वो आप इसके अंदर रन कर सकते हैं। चलें हम वो चला के देखते हैं ये होती भी है या नहीं होती, ठीक है। हम यहाँ पे एक नई फाइल बनाते हैं, यहाँ पे लिखते हैं हम टेस्ट डॉट आर। तो ये देखें यहाँ पे पूछ रहा है can not find R to use for help package installation something like that, ठीक है। एक्सटेंशन हमारे पास सोर्स आर वाली नहीं है वो कह रहा है। तो मैनेज एक्सटेंशन में जाएं, इसको हम दोबारा से बंद करते हैं। बंद करने के बाद यहाँ से VS Code दोबारा रन करते हैं। तो यहाँ पे आर देखें कि हमारे पास अभी भी एक एरर आ रही है। यहाँ पे फॉर एग्जांपल अगर मैं लिखता हूँ प्रिंट और आर की सिंटैक्स के अंदर हेलो आर लिखता हूँ और यहाँ पे इसे रन करता हूँ तो ये आपको एरर दे रही है, could not find R return path और ये सारा कुछ, ठीक है। इसकी रीज़न क्या है, क्योंकि मेरे पास यहाँ पे आर इंस्टॉल नहीं है। अब मैं यहाँ पे जो मैंने इन्वायरमेंट क्रिएट करके उसके अंदर ये इंस्टॉल किया था उसको चेक करता हूँ। तो मैंने ये इंस्टॉल किया था यहाँ पे आर अंडरस्कोर इन्वायरमेंट में, तो मैं एक्टिवेट करता हूँ उसे, R underscore E N V enter किया। अब यहाँ पे मैं इसको करता हूँ कोंडा लिस्ट, मतलब मेरे पास जितने भी पैकेजेस इसके अंदर इंस्टॉल हैं वो मुझे बताओ। तो यहाँ से मैं चेक करता हूँ कि मेरे पास कौन-कौन से पैकेज हैं। हमने पहले चेक करना है कि क्या हमारे पास यहाँ पे आई पाइथन है, आई पाई कर्नल भी है। अब हमने I R kernel करना है, ठीक है। तो वो करना है। जुपिटर हमारे पास आ गया। अब देखना है कि आर बेस है हमारे पास, पाइथन भी है, ये देखें, ठीक है। तो पाइथन भी इसमें चल सकता है जुपिटर के अंदर। और हमने यहाँ पे आर बेस नहीं है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, बेसिकली हम आर कर्नल इंस्टॉल करेंगे, I R kernel. वो कैसे इंस्टॉल करना है, यहाँ पे जाएं गूगल पे, यहाँ पे सिंपल लिखें I R kernel install conda, ठीक है। तो यहाँ पे आपको I R kernel का पूरे का पूरा फार्मूला मिल जाएगा। तो मैं पहले वाला कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं कोंडा एनवायरनमेंट के अंदर जाके इसे पेस्ट करता हूँ और रन करता हूँ। तो इससे क्या होगा, मेरा I R kernel जो है इसके अंदर इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल ये क्यों करना है, क्योंकि इस कर्नल ने ही हमें सारा कुछ बताना है, ठीक हो गया। अब अक्सर ये वाली कमांड जो है आपकी काम नहीं करेगी, ठीक है। अगर ये काम नहीं करती तो उसका निचोड़ या उसका दूसरा हल क्या है वो देखेंगे, लेकिन यहाँ पे कर रही है। वाई लगाया तो ये मेरे पास सारा इंस्टॉल हो जाएगा। I R kernel के साथ देखें आर बेस भी इंस्टॉल हो रहा है, और अगर आपके पास आर बेस ऑलरेडी इसके अंदर इंस्टॉल है तो I R kernel are के अंदर जाके करेंगे। लेकिन हम यहाँ पे थोड़ा वेट करते हैं, जैसे ही हमारे पास आर और I R kernel install हो जाता है then we will start using R V S code for R. अभी के लिए आप यहाँ पे देखें कि टेस्ट डॉट, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, इसको मैं बाद में आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे टेस्ट और यहाँ पे सिर्फ पाइथन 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 आ रहा है, ठीक है। आर इन्वायरमेंट के अंदर भी पाइथन है, आर नहीं अभी आया कहीं पे, ठीक है। तो पाइथन तो आप रन कर सकते हैं, लेकिन आर को रन करने के लिए आपने क्या करना है, we will see now. ये आपके पास, आप अगर इन पैकेजेस को देखें तो आपके पास आर की जितनी डिपेंडेंसीज हैं वो सारी इंस्टॉल हो रही हैं। तो ज़ाहिर बात है आर एक पूरा सॉफ्टवेयर है और ये कमांड लाइन टूल के थ्रू हम इंस्टॉल कर रहे हैं, तो हम आर को डाउनलोड हमें करने की ज़रूरत नहीं है, यहीं से ही इंस्टॉल हो रहा है। और जैसे ही ये इंस्टॉल होगा आप देख सकते हैं कि इसकी डिफरेंट किस्म की डिपेंडेंसीज जो हैं वो बहुत ज़्यादा स्पेसेस लेती हैं। फॉर एग्जांपल 182.7 यहाँ पे ले रही है, यहाँ पे 55 M B, 5.6 M B, तो ये आपको थोड़ा टाइम लगेगा। अगर आपको थोड़ा टाइम लग रहा है तो आपने परेशान नहीं होना, you can actually see this. Meanwhile मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ ये jupyter notebook किस तरीके से होती है। आपने क्या करना होता है, पहले मार्कडाउन सेल लगाते हैं। अब यहाँ पे हम लिख लेते हैं कि R in VS Code by Codanics YouTube channel, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे इसका सेल बनाया। सेल बनाने के बाद इसको मैं रन करता हूँ तो ये इस तरीके से आ जाता है, ठीक है। मैंने इसको इंस्टॉल किया हुआ है, इस वजह से ये सारी चीज़ें आ रही हैं। मैंने इसे बोल्ड किया, बोल्ड करने के बाद इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ पे हम पाइथन का तो सेल लिख सकते हैं, यहाँ पे देखें आप, लेकिन अभी तक हमारे पास ल-, बाकी लैंग्वेजेस का भी है, मार्कडाउन का भी है, पाइथन का भी है, bash, H T M L, JavaScript, LaTeX, Perl, PowerShell, raw, ये सारे हैं, आर नहीं आ रहा। तो आर के लिए हमें थोड़ा सा वेट करना होगा। ये अभी यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। ये प्रोसेस मैं आपको इस वजह से दिखा रहा हूँ ताकि आप परेशान ना हों कि ये आपको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम क्यों लगता है इस पर, ठीक है। जैसे ही आप देखेंगे ये डन हो गया। डन करने के बाद अब आपने आर चलाना है। यहाँ पे सिंपल लिखें आर। लिखने के बाद आपने यहाँ पे कुछ कमांड्स लिखनी है जिसके बाद आपका वहाँ पे आर जो है वो एक्टिव हो जाएगा। यहाँ पे लिखें इंस्टॉल डॉट पैकेजेस, इसके अंदर लिखें आई और आर बड़ा कर्नल। तो इस तरीके से ये कमांड लिखें। ये कमांड लिखने के बाद एंटर दबाएं तो ये आपको बोलेगा कि प्लीज़ सेलेक्ट क्रैन मिरर। तो आपने इनमें से कोई भी चूज़ कर लेनी है। जैसे मैं जर्मनी में तो मैं जर्मनी वाली कर लेता हूँ। जो आपके पास इसकी क्रैन रेपोजिटरी है उसको आप इंस्टॉल करें तो ये फ़ौरन से इंस्टॉल हो जाएगा। इसके बाद आपने ये कमांड लिखनी है I R kernel, I R kernel, फिर कॉलन कॉलन, उसके अंदर लिखना है इंस्टॉल स्पेक। ये बस इतनी सी कमांड लिखनी है तो ये इस तरीके से रजिस्टर हो जाएगा। ये थोड़ा सा टाइम लेगा, जैसे ही आपको रजिस्टर करने के बाद इस तरीके से आ जाता है। So now you are good to go. इसको क्यू लिख के क्विट करें, वाई लिख के आप सेव कर लें एंड इसको एग्जिट कर दें, ठीक है जी। अब हमारे पास VS Code में आ जाते हैं। हमने आई पाई वाई एन भी चलाई है, लेकिन यहाँ पे हमारे पास आर नहीं था पहले, ठीक है, और अभी भी नहीं आ रहा। इसको मैं रीरन करता हूँ, VS Code को दोबारा चलाते हैं।
यहाँ से मैं एक नई फाइल बनाता हूँ, इसको हम नाम देते हैं test dot I py N B, इसको नाम दे दिया और यहाँ पे हम लिखते हैं इंस्टॉल डॉट पैकेजेस, इसके अंदर लिखते हैं रीड एक्सेल, ठीक है, इसको ऐसे लिखते हैं और यहाँ से हम कोशिश करते हैं सेलेक्ट करने की आर। तो ये देखें हमारे पास इस तरीके से आर हमारे पास शो हो गया जुपिटर कर्नल के अंदर। इसको रीस्टार्ट करके मैंने चलाया तो आप ये देखें यहाँ पे इंस्टॉल हो गया। अब can not find R to use package installation, इसके बजाय हम अगर ये वाला स्टार्ट करें तो वो विल सी ये काम करता है कि नहीं करता। तो ये देखें हमारे पास रीड एक्सेल पैकेज जो है वो इंस्टॉल हो रहा है और आर हमारा काम करना स्टार्ट कर दिया है। इसको आप रहने दें साइड पे। अब ये देखें यहाँ पे इंस्टॉल हो गया हमारा पैकेज, ठीक है। तो अब आप आर को यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पे जो भी आपका code चलेगा वो आर के अंदर चलेगा। जिन लोगों को नहीं पता था इस code का वो अब पता चल गया। अब यहाँ पे मैं सिंपल सी बात लिखता हूँ, line plot with G G plot two, ठीक है। अब यहाँ पे आपको मैं चला के दिखाता हूँ कि मैं जी जी प्लॉट टू को यहाँ पे चलाऊँगा और लाइन प्लॉट को चलाऊँगा। देखिएगा आपको ये आर वाला code मैं उठा के इसी तरीके से चलाना दिखाता हूँ। ये देखें ये वाला code है, इसको मैंने यहाँ पे पेस्ट किया। पेस्ट करने के बाद ये देखें आपके पास आर का code यहाँ पे रन हो रहा है। तो इस तरीके से आप आर भी चला सकते हैं और यहाँ पे मार्कडाउन के आप सेल्स भी लिख सकते हैं। ठीक हो गया जी। अब सेल्स और मार्कडाउन को चलाने के साथ साथ आप इसको सेव भी कर सकते हैं I py Y N B file के अंदर, और सेव करने के बाद आप इसे यूज़ भी कर सकते हैं। आर एम डी के अंदर भी इसे बना सकते हैं, लेकिन इस तरीके से आई पाई वाई एन बी यानी, यानी कि जुपिटर नोटबुक जो है उसको हम रेप्लिकेट कर रहे हैं। असल में हम कर क्या रहे हैं अब मैं आपको वो बताता हूँ। हम बेसिकली एक कोंडा इन्वायरमेंट जो हमने बनाया है, conda activate R underscore environment, इसके अंदर जब हम जुपिटर को यूज़ करते थे like this, sorry jupyter notebook, तो हम इस तरीके से अगर जुपिटर को यूज़ करते हैं लाइक दिस वन, और यहाँ से हम न्यू फाइल आर की भी बनाते थे या पाइथन की बनाते थे, हम सिमिलर जो ऑब्जेक्टिव है वो यहाँ पे VS Code के अंदर पूरा कर रहे हैं, ठीक है। तो अक्सर लोग यहाँ पे भी आर की फाइल बना लेते हैं और जुपिटर नोटबुक के अंदर आर को यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल प्रिंट, ये तो चलो उसी की होगी, यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ इस, इस डेटा को, तो इसको मैं रन करता हूँ यहाँ से, तो इस तरीके से आ जाता है, ठीक है। अब इसकी अगली लाइन मैं लिखूँ तो कॉपी यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ तो ये बेसिक लाइन प्लॉट बना देगा अगर जी जी प्लॉट टू वहाँ पे ना हुई। तो ये कह रहा है लाइब्रेरी नहीं है हमारे पास जी जी प्लॉट टू, तो इससे पहले मैं इसको क्या करूँगा, इंस्टॉल पैकेजेस, इसके अंदर लिखूँगा जी जी प्लॉट टू, क्योंकि मेरे पास इंस्टॉल नहीं है। शिफ्ट इंटर दबाया, ये अब इंस्टॉल हो रही है, तो डिपेंडेंसीज भी इंस्टॉल हो रही हैं। इसको जी जी प्लॉट टू थोड़ा सा टाइम लेता है इंस्टॉल करने के अंदर, तो आप ये देखें ये रन कर रहा है, तो अभी ये आहिस्ता आहिस्ता पैकेजेस इंस्टॉल हो गए हैं। ये इंस्टॉल हो रहे थे, ये हो गए हैं। अब मैं पीछे वाला सेल रन करता हूँ तो you will see के लाइन प्लॉट बनने स्टार्ट हो गए हैं जो हमारे पास यहाँ पे बन रहे थे। तो मैंने दो तरीके से आपको are in jupyter notebook और VS Code के अंदर चलाना सिखा दिया। अब अगर आपके पास एक एक्सटेंशन है जिसे हम GitHub Copilot बोलते हैं, Copilot, ये अगर आपके पास इंस्टॉल है, फॉर एग्जांपल इसे मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ, ठीक है, इंस्टॉल करने के बाद इसको सब्सक्राइब कर लेता हूँ, तो आपके पास कुछ इस तरीके से code आने शुरू हो जाएंगे। अब यहाँ पे मेरे पास GitHub Copilot active है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं इसको आर की कर्नल को यूज़ करता हूँ, आर को मैंने जुपिटर कर्नल पे यूज़ किया। अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ फॉर एग्जांपल लाइब्रेरी, ठीक है, लाइब्रेरी के अंदर मैं लिखता हूँ जी जी प्लॉट टू, ठीक है। इसी के साथ ही आगे मैं लिखता हूँ फिर से लाइब्रेरी, उसने फ़ौरन बता दिया कि डीप्लायर भी कर लो, इसके साथ यूज़ होता है, फिर डेटा डॉट टेबल भी कर लो, वो मुझे खुद से सजेशन देता रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखें लाइब्रेरी डॉट ग्रेड, तो इस तरीके से आपका सारा jupyter notebook जो है वो काम करता है। अब अगर मैं यहाँ पे लिखूँ, इनको मैंने लाइब्रेरी कर लिया दोनों को, अब यहाँ पे मैं अगला code लिखता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ ड्रॉ अ लाइन प्लॉट, ठीक है। तो इसने खुद ही कह दिया ये डेटा सेट लें डी एफ बना के, ठीक है, ये खुद ही बता दिया कि इस तरीके से लाइन प्लॉट बनना है। और ये देखें मैंने कुछ भी नहीं किया, मैंने टैब दबाई है एंड then boom, ये लें जी लाइन प्लॉट आपका रेडी है। GitHub Copilot R के थ्रू काम कर रही है। चेक करें जो मैं चीज़ आपको बता रहा था। अगर मैं यहाँ पे सिंपली ड्रा लाइन प्लॉट के अलावा आपको बोलूँ ड्रा अ हीट मैप, ठीक है, तो चेक करें ये डेटा फ्रेम बन गया, ये जियोम हीट मैप बन गया। Let's see अब क्या बनता है। Error in geom heat map could not find function geom heat map. तो हमने लाइब्रेरी जी जी प्लॉट टू करने, ठीक है, यहाँ पे geom heat map, let's see ये बनता है कि नहीं बनता। तो ये एरर आ रही है because data हमारा डिफरेंट होगा। हम इसको ड्रा आ बॉक्स प्लॉट कर देते हैं, ठीक है।
तो इस तरीके से हमारे पास बॉक्स प्लॉट बन जाएगा, ठीक है। तो आप देखें कि आप GitHub Copilot को यूज़ करते हुए बहुत सारे एडवांटेजेस ले सकते हैं आर लैंग्वेज में भी, सिर्फ और सिर्फ पाइथन में ही नहीं, आर में भी। तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें अगर आपको इस चीज़ का मज़ा आया, और कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलिएगा कि आप आर और पाइथन की अगली कौन सी टिप देखना चाहते हैं। टेक केयर जी, दुआ में याद रखें, अल्लाह हाफिज़।